वेलो फ्रेंड्स नमस्कार गूड मॉर्निंग इस्पेशल गुरुजी जी एम में आपका स्वागत है फ्रेंड्स से दि आप मेरे चैनल में नए नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स आज हम लोग यंग्लेंड पोएट के नाम से किसे जाना जाता है ये आप्शन नमबर ए रावर्ट फ्रास्ट इड्वीन एलिंग्टन रॉबिंस कार्लस विलियंस ऐलन जिन पर कि ये तीनो लोग नहीं है यह न्यूः इंग्लेंड पूएट के नाम से मैंण से रावर्ट ली इनका नाम पूरा नाम रावर्ट ली फ्राश्ट है रावर्ट फ्राश्ट 1874 इनकी यह 1874 में पैदा हुए थे 1963 1963 में इनकी मृत्ती हुई थी वाज एन अमेरिकन पोएट उस समय कि यह एक अमेरिकन पोएट थे इस वर्ट वाज इनिशियली पॉबिश्ट इन इंगलेंड बिफोर इट वाज पॉबिश्ट इन अमेरिका नेस्ट पोएट पोएट वाज पॉबिफोर आई स्लीप इस अलाइन फ्रावर्ट ली फ्राश्ट की पोएम है इनका कुछ दीटेल है दै लाइन अपीर्स इज़ रावर्ट फ्राश्ट पोएम इस्टापिंग बाई ओट्स आन शनोवी इविनिंग ये इस्टापिंग बाई उर्स आन शनोवी इविनिंग पोएम लिखा गया लिया गया है 1922 में जो लिखा गया और 1923 में पब्लिश्ट हुई है नेस्ट कोश्चन टू रोड्स डाइवर्जड इन अ उड एंड आई टुक दववन लेस ट्रैवेल्ड बाई ये आपसन नमबर भी करेक्ट है रावर्ट लिफराश्ट का है रावर्ट ब्राउनिंग, रावर्ट सदे, ननवदे, ये तीनों का नहीं है रावर्ट लिफराश्ट का है इनका डीटेल देखते हैं दे लाइनस है विन बाई रावर्ट फराश्ट इन हीज नैटीन हंड़ेट ट्वंटी पोयम दे रोड नाट टेकन next question friends who wrote the following well-known lines the woods are lovely dark and deep and I have promises to keep friends yeah option number C correct with man immersion Faulkner it in low can I hear Robert Lee Frost the woods are lovely dark and deep and I I have promises to keep I did it take the hinka these lines are the part of poem title is tapping by us on a snowy evening by Robert Frost in 1922 Robert Frost के द्वारा 1922 में लिखा गया है stopping by us on a snowy evening poem जो रिटेन इन आयम्बिक टेटरामीटर आयम्बिक टेटरामीटर में लिखा गया है इन दर रूबियन इस तंजा पोयम डेस्क्राइब देस्क्राइब धर्ट्स आफ आफ अल लोन राइडर passing sorry friends passing at night in his travel to watch snow falling in the woods it ends with him reminding himself that depicts the loveliness of the view he has had promises to keep and miles to go before I sleep next question the line and miles to go before I sleep occurs in Robertly Frost poem when see is correct option b stopping by us on a snowy evening written in 1922 published in 1922 published in 1922 the road not taken the onset ons by the pacific यह तीनों नहीं है आफ सा number b correct है डिटेल देखते हैं दे लाइन्स and miles to go before I sleep occurs in Robert Frost stopping by us on a snowy evening written in 1922 published in 1923 in his new hampshire volume imagery personification and repetition are prominent in the work next question Robert Frost favorite figure of speech वाज इनका रावर्ट ली फ्राश का फेबरिट यह फिगर साफ स्पीच है आपसर नमबर दी सीनेकडोक सिमली मेटानामी और यह तीनों नहीं है आपसर नमबर दी सिनेकडोक है आई इनका डिटेल देखते हैं रावर्ट फ्रार्टस फेबरिट फिगर साफ स्पीच वाज सीनेकडोक बीकाज ही लवड फिगर आफ स्पीच इन विच अपार्ट इस्टूट फार आ रावर्ट लिफ्राष्ट का है यह और बसे नंबर एवर्च वर्फ वार्ट वित्मैन आलफरिट टेनितन के तिनों नहीं है यह रावर्ट लिफ्राष्ट के लाइन है औरस था लावर्टASE माड़ी Egg shortened ज Experimental – चूल दो YouTube करहण दो द्यानत। इन सा चॉम के मतं अडोपिया। आइस अनित कोःड़ ऐस एक जिक देल sometimes औरक एक अनिते किस द्यावित सुरिजस। चॉरस भी आर्द महुन्स द्भंस跟你 इस एक दिर रव ynर दिक के पाट को dovमर्स then come back to go it and begin over these lines are from Robert Frost's poem इसका correct option है, option number A, बर्चेज, Robert Lee Frost की पर्चेज है, इसका correct option है, option number A, बर्चेज, Robert Lee Frost की पर्चेज है, डीटेल देखते हैं, इनका, इसका correct blessed in Frost's third collection of poetry इसरे collection की है, बर्चेज, mountain interval that was published in 1916 बर्चेज, along with other poems, deal with rural landscape and wildlife shows, Frost as a nature poet. the poem is written in blank verse with a particular emphasis on the sound of sense यह blank verse में poem लिखी के है यह बर्चेस next question how many times did Robert Frost got Pulitzer Prize Robert Lee Frost को कितनी बार Pulitzer Prize मिला था friends इसका correct option है D4 चार बार मिला था Robert Frost got Pulitzer Prize for four of his works in 1924 for New Hampshire 1923 में मिला था New Hampshire के लिए second in 1931 फर्फर्ट फार कलेक्टेट पोयम 1930 में मिला था next in 1937 फार फर्दर अरेंज अफर्दर अरेंज 1936 में फोर्थ इन नाइंटीन हंडेट फर्टी फर्टी फार विटनेश ट्री 1942 में मिला था तीन चार बार इनको फुलिड़्जर प्राइज मिला था 1923 में 1930, 1936, 1942 में लेच्ट को इनका detail है A Mark of Mercy 1947 by Robert Frost based on a biblical story of Jonah the prophet in It is drama and a setting is a small bookstore in New York. next question who utter these words I guess I am not a nature poet I have written only two poems without a human being in them nature poet कौन नहीं है इसका correct option है C Robert Lee Frost वर्स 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 नेचर पोईट है केट से राव विटमैन यह तीनों लोग नहीं है कि नेश्ट क्वेश्चन दब मेडिल नेम आफ रावर्ट फ्रास्ट इस आप्शन नमबर इस प्रेक्ट है फ्रेंड अभी मैं बता रहे हैं Robert Lee Frost इनका मिडिल नेम है डिटेल है Robert Lee Frost वाज एन अमेरिकन आथर वूज मिडिल नेम इस ली फ्रेंड यह सब कॉस्चन आ चुके हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन विच अमेरिकन प्रेसिडेंट इन्वाइटwriting रावर्ट फ्रास्ट तो रिशाइट एट वीज इन आगुरेशन से रीमैनी यह बुलाये गया था इनको केनेडी प्रेसिडेंट इनको अमेरिकन प्रेसिडेंट केनेडी ने इनको निमंत्र किया था इनका डिटेल देखते हैं American President John Kennedy ऐन्वी शिर।र विर्च जातन शीशित doughईः आजञ और शीचान के पेस विर।र्च घोंटीलसी भी हतना कुछे साथ प्रहुट इल्ट ह döओ 드ीक धिजविट आ smaller के इग दोथिए प्लेस फार लव इनका करेक्ट आप्शन है बी अर्थ एकार्डिंग टू रावर्ट लिफ्रास्ट अर्थ इस दे राइट प्लेस फार लव नेक्ट कोस्टिन रावर्ट फॉस्ट बार रावर्ट फ्रास्ट कब पैदा हुए थे इसका करेक्ट आप्शन है आप्शन नंबर ए 18504 में लिट टियल है रावर्ट फ्रास्ट वाज अंअमेरिकन पोएट रावर्ट फुली फ्रास्ट अमेरिकन पोएट थे बार्न आन 26 मार्च 1874 वे 26 मार्च 1874 में पैदा हुए थे ही इज हाईली रिगार्ड़ेड फार इज रियलिस्टिक डेपिक्शन आफ रूरल लाइफ और इस कमांड आफ अमेरिकन पोल्लो कॉल्ग्वेल सिपेख न्सकोश फ्रों इस फ्रोंट फ्रॉद फार्ट फैर्न आफ रॉल्ट अंध्वेड थे प्रेवल्ड फॉक्शन पुलोंग्ज देंग अपान थेम्श्ल्वस्वस्थ आज टर्न मेने लॉड्ड मैं इस का करेक्ट अप्ट्यों अप्ट नुम् के डिटेल देखते हैं क्या है इस लाइन्स आर टेकिन फ्राम रावर्ट ली फ्रार्स पोयम बर्शेज इट वाज कलेक्टेड इन फ्रार्स थर्ड कलेक्शन आप पोईटरी माउंटेन इंटर्वल पॉब्लिज्ट इन 1916 कंसिस्टिट आफ फिप्टी नाइन लाइन्स उन्सट लाइन में कंसिस्ट की गई है इस पोयम वाज इंस्पार्ड बाई लूशी लार्कम्स पोयम्स स्विंगिंग अन बर्श ट्री next question who among the Indian politicians was inspired by the following lines the woods are lovely dark and deep but I have promises to keep and miles to go before I sleep and my miles go to before I sleep friends इसका correct option option number a पंडित जवाहर लाल नेहरू कि डीटेल देखते हैं पंडित जवाहर लाल नेहरू आज इंस्पार्ड बाई द फालोइंग लाइन्स फ्राम रावर्ट ली फ्रार्स पोयम्स पंडित जवाहर लाल नेहरू इस लाइन से इंस्पार्ड हुए थे स्टापिंग बाई उर्स आनस नोवी इविनिंग से पब्लिश्ट इन 1923 जो 1923 में पब्लिश्ट हुई थी इस दपोयम्स इस रितन इन आमबिक ट्रमेटर इन रुब्याट इस तंज ए रेट बाई एडवर्ड फिट्जराब्ड फिट्राल्ड पोयम्स प्राइब्स द थाइब्स थाइड्स अफ लोन राइडर पासिंग अखिले जो सवार होके गुजर रहार अग्ज इन इस तेव प्राइब्स निटेच अच्छे प्राइब्स आपसान इस प्रफेयर वार्ड पोष्ट इन रावर्ड फ्र फ्रेस प्लीश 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 इस वर्क विच वन इस इत करेक्त सुन है आपसान नमबर आ नार्थाब बोस्टन North of Boston is a 1914 poetry collection by Robert Frost. Most of the poems resemble short dramas or dialogue. It is a book of people. Next question. Which of the poem expresses Frost's statement that a poem begins in delight and ends in wisdom? In correct option, option number C, Stopping by Urds on a Snowy Evening. Stopping by Urds on a Snowy Evening is a poem written by 1922 by Robert Frost and published in 1923 by 1922 by 1923 by 1923 by Stomping by Urds on a Snowy Evening. In his New Hampshire volume, the poem is written in the iambic tetrameter. इनकी कविता जो है, iambic tetrameter में लिखी गई है, लिखे हैं. इन रुब्यार्स इस्टन्जाद राइम इसकीम इनकी राइम इसकीम है, A, A, B, A, B, B, C, B, C, C, D, C, D, D, E, D. This poem is said to begin in delight and end in wisdom. Next question, who of the following has written Earth's the right place for love? इनका correct option है, option number Robert Frost. Detail देखने, Robert Frost has written these lines which is taken from the poem verses, this blank verse, numerous variations on the prevailing iambic foot. Next question, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep, in which poem of Robert Frost do the above lines occur? Friends, ये line जो है, option number C, stopping by Urs on a snowy evening से लिया गया है. आई इनका फिसे detail देखते हैं. These lines occur in Robert Frost's famous poem, stopping by Urs on a snowy evening, these lines are famous in Indian context. Because our late Prime Minister Pandit Nehru was a great admirer of the poem and kept these lines written in his own writing on his table at the time of his death. Next question, in which year did Robert Frost sell his farm in New England and moved to England? इसका करेक्ट आप्शन आप्शन नमबर C, 1912. Detail देखते हैं. In 1912, Robert Frost sold his farm and sailed with his family to Great Britain, settling in Wickensfield, Bunkinghamshire, a small town outside London. Next question, good fences make good neighbors these lines occurs in which poem of Frost? यह option number B correct है. Mending Wall से लिया गया है यह लाइन. Detail देखते हैं. Good fences make good neighbors occurs in Robert Frost's mending wall. These lines means it is easier to be friendly with your neighbor and neither of you trespasses upon the other's property of privacy. Friends, video शमाप्त होता है. कल फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए. Good morning, take care. कर देगा हुआ हैं, P कर देगा है.